फस्ट बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नमस्कार मैं राहूल हुड़ा और आप देख रहे हैं firstby.tv लिसाडी गेट थाना शेत्र के महला बुनकर नगर में प्राताह सुभा करीब 6 बजे चार नकाब पोश अग्यात बदमाशों ने शादाब पुत्र सलाउत दिन को उस वक्त गोली मार दी जब वो अपनी डेरी पर काम कर रहा था. आपको बता दें शादाब अपनी डेरी चलाता है बुद्वार सुभा करीब 6 बजे मवेशी का दूद निकाल रहा था. तबी चार नकाब पोश बदमाश दूद लेने के बहाने डेरी पर पहुँचे जिन में से दो बदमाश बाहर खड़े रहे और दो बदमाशों ने शादाब पर हमला बोल दिया. गोली इतनी करीब से चलाई गई थी कि शादाब की जान भी जा सकती थी. गोली के आवाज सुनकर महले वाले वे बड़े भाई आश महम्मद ने आकर देखा तो उसके भाई की मदद से गोली को निकाल लिया गया है. वहीं शादाब की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है. आए जानते हैं क्या कहना है शादाब के बड़े भाई आश महम्मद का. और उसके गोली मार के भाग ले इतने हम उठके भाग चुके ज़ें उनकी पैचान नहीं कर पाए उसुबह लाइड भी भागी वी थी और कोरा भी जा देता है. अभी तो हमने तहरीर नहीं दी हम भाई उट जा जबे तो जिसके गोली मार ये सोच रहे हैं के पहले वही बत बयान दिलवाएंगे